हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jointace C2 tablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जोड़ों से जुड़ी हुई समस्याओं को दूर करने के लिए, हड्डियों से जुड़ी हुई समस्या की होती हैं या किसी प्रकार का अन्य हड्डी से जुड़ा हुआ कोई समस्या होता है तो उन सभी कंडीशनों में यह काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ इसे और भी अनेकों प्रकार की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Jointace C2 tablet के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, वह कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन कौन सी समस्या में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या इस्तेमाल करने का सही तरीका है, क्या नुकसान हो सकता है, किसे नहीं लेना है, यह सभी जानकारी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Jointace C2 tablet, जो कि मायर्स ऑर्गेनिक कंपनी की बनाई हुई है मेडिसिन। पंद्रह से दस टैबलेट की पैकिंग में दो सौ सत्तर से दो सौ अस्सी रुपये की प्राइस में आपको आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। आप बात करते हैं इस मेडिसिन में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि glucosamine, collagen type two, chondroitin, vitamin E, vitamin C, ginseng extract, इसके साथ ही साथ zinc, magnesium, folic acid, vitamin B twelve, vitamin D three जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशनों से मिलकर के बनाया गया यह मेडिसिन है। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो पहला कॉम्बिनेशन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Glucosamine, जो कि खास तौर पे हड्डियों से जुड़ी हुई समस्या में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस, जोड़ों में दर्द होना या घुटनों में दर्द होना, जोड़ों में कहीं भी शरीर में किसी प्रकार का कोई भी जोड़ होता है हड्डियों से जुड़ा हुआ, तो उन सभी कंडीशनों में यह काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। वहाँ पर सूजन, लालीपन आ जाती है तो उनमें इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसके अलावा हड्डियों में स्टिफनेस आ जाती है, जकड़न जैसा महसूस होता है, चलने में समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ लिगामेंट्स और कार्टिलेज के अराउंड जो भी फ्लूइड होते हैं उनको यह प्रिजर्व रखने में मदद करता है। उनको अगर कम होता है तो उनको यह बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके साथ ही साथ इसमें आपको Chondroitin अवेलेबल हो जाता है, जो कि यह कार्टिलेज को टूटने से बचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, जो कि ऑस्टियोआर्थराइटिस के पर्पज़ में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ सूजन हो जाता है या लालीपन आ जाती है या बहुत ज़्यादा दर्द होता है जोड़ों में, तो उन सभी कंडीशनों में Chondroitin काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें Ginger Ext मिल जाता है, जो कि खास तौर पे बॉडी में एनर्जी को बनाए रखने में मदद करता है, ताकत को बनाता है। इसके साथ ही साथ किसी प्रकार का सेक्सुअल वीकनेस होता है, बहुत जल्दी थकावट महसूस होता है कोई भी काम करने के बाद, तो उन सभी कंडीशनों में जिनसिंग एक्सट्रैक्ट काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है। इसके साथ ही साथ आपको इसमें विटामिन डी थ्री मिल जाता है, जो कि कैल्शियम को ब्लड में एब्जॉर्ब करने में मदद करता है, जिसके कारण से हड्डियों को मजबूती मिलती है। और जो भी फ्रैक्चर बोन्स होते हैं, हड्डी टूट चुकी है, शरीर में खून को बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, सेल्स को डिवीज़न करने में मदद करता है, उनको ग्रोथ और डेवलपमेंट करने में काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है, ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करता है।
आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है। इसके साथ ही साथ डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत करता है। अनेकों प्रकार की शारीरिक कमजोरी को दूर करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ शरीर में किसी प्रकार का इंजरी के कारण खून का बहुत ज़्यादा बहाव हो गया है तो उस कंडीशन में भी इसे खून को बनाने की शक्ति में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। इसमें आपको जिंक मिल जाता है जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। विटामिन ई मिल जाता है जो कि त्वचा को इम्प्रूव करता है, त्वचा से जुड़ी हुई समस्या को दूर करता है। विटामिन सी मिल जाता है जो कि खास तौर पे इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है और त्वचा को हेल्दी बनाए रखने में काफ़ी ज़्यादा कारगर होता है। तो इसमें अनेकों प्रकार के कॉम्बिनेशन है जो कि अनेकों प्रकार की समस्या में इस्तेमाल करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इस दवा का इस्तेमाल हड्डी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है। नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। आप इस दवा का इस्तेमाल इसका डोज का कन्फर्मेशन डॉक्टर की देख में करें, किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई भी मेडिसिन का कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें। क्या नुकसान हो सकता है अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख ना लगना, पेट में दर्द होना, इस तरीके के आपको साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकता है। तो यही था Jointace C2 Tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.